Pakistan stock data channel में खुश आमदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो देखते हैं मार्केट का CAPMAN ANALYSIS. तो जी आज करते हैं Thatta Cement का थोड़ा डिटेल्ड एनालिसिस, लेटेस्ट रिजल्ट्स भी देखते हैं और एनुअल अकाउंट्स भी थोड़ा सा उसका जायज़ा ले लेंगे जो हमने पहले नहीं लिया, तो इसको चल के अब देखते हैं। अभी ये एक सौ उन्नीस बावन पे है, जब रिजल्ट आया तो 116 के आसपास था, फिर 124-25 पे गया, फिर 105 पे आ गया और अब 119 पे चल रहा है। अब अगर इसके रिजल्ट देखें जी तो इन्होंने एक तो थोड़ा सा डिविडेंड दिया है, चलो थोड़ा थोड़ा दे रहे हैं, ज़्यादा नहीं, सीमेंट सेक्टर से वैसे भी उम्मीद नहीं होती, लेकिन फिर भी अब अगेन इसका रिजल्ट जो है पिछले साल के पहले क्वार्टर से हम कंपेयर नहीं करते, लेकिन सेल्स आ रही हैं, बल्कि डायरेक्ट यहाँ से ईपीएस देखते हैं 7 रुपये की और कंपैरिजन के लिए ट्रेंड में जाके पिछले क्वार्टर्स के साथ देखते हैं। लेकिन उससे पहले देखते हैं जी आगे, अच्छा इनकी कंसोलिडेटेड भी हैं, वो थोड़ा सा कम है क्योंकि सब्सिडरीज में कुछ लॉसेस शायद चल रहे हों। अब इनके पास पैसा पहले से थोड़ा ज़्यादा होता जा रहा है, कोई सात सात दो क्वार्टर में ईपीएस आई है और डिविडेंड कोई खास दिया नहीं तो पैसा जमा हो गया है। अब ये क्या कह रहे हैं कि ये है जी टू मेक एन, इन्होंने क्या इरादा किया है, to make an equity investment of 500 million in associated company M S Minsk work tractors and assembling limited. अब ये पता नहीं कौन सी कंपनी है, एसोसिएटेड कैसे है, इनका इसमें कितना शेयर है, उसकी कोई क्लैरिटी नहीं है। और and this company will initially import completely built unit from Belarus and lately import and assemble CKD. तो ये ट्रैक्टर्स जो हैं, आपको पता है पाकिस्तान में दो ही चलते हैं, अलगाजी और मिलत ट्रैक्टर, लेकिन कुछ उनके मसाइल भी हैं और कुछ अब हो सकता है यहाँ से सस्ते ट्रैक्टर लेके इनको बेचें और इनको कुछ फ़ायदा भी हो। अभी it's very difficult to से कि इससे फ़ायदा कितना होगा, लेकिन फिर भी एक ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं, पैसे को दबा के नहीं बैठे, उससे कुछ आइडेंटिफाई किया इन्होंने ग्रोथ करना, तो हो सकता है इसमें कुछ फ़ायदा हो। जैसे मे बी साजियों को स्टडी करके अगर इन्होंने कुछ किया है, कोई पता नहीं यहाँ से ज़्यादा फ़ायदा भी हो जाए। वेरी डिफिकल्ट टू से, इस टाइम पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन let's see. देखें कंप्लीटली बिल्ट यूनिट जब ये मंगवाएंगे तो इनका अपना कोई बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा, उसमें से अपने ये सारी कॉस्ट निकालने के बाद कुछ उसमें अपना मार्जिन डालेंगे और बेचेंगे। अब it depends कि वो सेल्स कैसी होती हैं, अगर सेल अच्छी हो तो फ़ायदा भी हो सकता है। उसके अलावा लिखा है कि जी to acquire 12.5 million shares of Thatta power from Rotocast engineering, ये इनकी सब्सिडरी है तो उसके कुछ इनकी अपनी होल्डिंग ये बढ़ा रहे हैं। अच्छा, रोटोकास्ट की थी 26% ओनरशिप थी, ठीक है, तो यानी कि उससे बाय बैक कर रहे हैं, अब इनकी होल्डिंग उसमें ज़्यादा हो जाएगी। अब ये उसके अलावा कुछ विंड पावर, एनर्जी पावर पे काम कर रहे हैं, तो हो सकता है वहाँ से भी लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा बेनिफिट हो।
बट डिफ़िकल्ट टू से कि इससे इनको कितना फ़ायदा होगा, बट स्टिल not bad. और अगर इनकी अपनी कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी बेहतर रहती है तो ठीक है, यहाँ से हम उम्मीद नहीं रखते कि बहुत ज़्यादा कोई इनको लॉसेज आएंगे कि अपने पैसे वहाँ पे इनके लगते जाएं। बहरहाल वक्त ही बताएगा, बट स्टिल ये इंफॉर्मेशन आई है, इस इंफॉर्मेशन, इन दोनों इंफॉर्मेशन की बेसिस पे तो बज़ाहिर हमें नहीं लगता कि इसमें कोई बहुत ज़्यादा फर्दर इजाफी मूव बननी चाहिए। जो भी अभी अगर मूव बनेगी आगे तो वो अपनी प्रॉफिटेबिलिटी की वजह से ही है, इसके ऊपर मुस्तकबिल में शायद कुछ बेनिफिट हो जाए। आगे बढ़ने से पहले बताते चलें, हम कोई बाय सेल कॉल नहीं देते, सिर्फ fundamental analysis करते हैं। फैसला सबने खुद करना है, क्योंकि मुनाफे में मौज अपनी अपनी और नुकसान में दौड़ अपनी अपनी। जो हमारी वीडियोस देखते हैं और पसंद करते हैं उनका शुक्रिया, जिन्हें हमारी वीडियोस पसंद नहीं वो प्लीज़ ना देखें।
अब अगर इसके ट्रेंड को देखें तो सेल्स देखें, इस मर्तबा सेल्स पिछले क्वार्टर से थोड़ी कम हुई हैं, लेकिन ग्रॉस प्रॉफिट पिछले क्वार्टर से ज़्यादा हुआ है और नेट प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ है। बहरहाल अर्निंग पर शेयर इनकी मैच कर रही है तकरीबन पिछली दफ़ा से। और डिविडेंड को छोड़ दें, ये वैसी ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनी है, इसमें हम dividendyield के हवाले से तो वैसे भी नहीं चलते। अगर डिविडेंड देंगे तो अच्छी बात है, लेकिन उसके ऊपर इसकी असेसमेंट नहीं है, ना ही इसके ऊपर मूव कोई dividendyield के हवाले से बनती है। तो ये देखें आहिस्ता आहिस्ता पिछले चार क्वार्टर्स में पहले पाँच का भी देख लें, एक से दो से डबल, फिर वहाँ से डबल, फिर पाँच इशारिया छः पाँच से भी ऊपर गई, अब वहाँ पे सस्टेन किया है। तो ये गुड साइन है। अगर कंपनी में फ्लूक कोई चल रहा हो कि एक दो मरतबा उसकी कोई प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी हो गई है तो वो फिर आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं करती, लेकिन इनके तीन क्वार्टर में अच्छे रिजल्ट्स हैं और उसकी बेसिस पे फॉर the time being हमें यही एज्यूम करना चाहिए कि इन्होंने अच्छा कोई काम किया है जिसकी वजह से इनकी प्रॉफिटेबिलिटी आगे कंटिन्यू हो सकती है। अब हर क्वार्टर पे जायज़ा लेके ही पता लगेगा कि असेसमेंट कितनी दुरुस्त रहती है। अब हमने जी पिछली मर्तबा जब ठट्ठा का एनालिसिस किया था बाकी सीमेंट सेक्टर्स के साथ एक कंपैरिजन करके, अब उसको अपडेट भी देख लेते हैं। यहाँ पे हमने क्वार्टरली सबकी ईपीएस डाल दी है, एक मरतबा आप रीचेक कर लीजिएगा, और फर्स्ट नवंबर की प्राइस डाली है उसको भी आप देख लीजिएगा, कहीं पे गलती बड़ी आसानी से हो सकती है। बहरहाल अगले चार क्वार्टर्स की ईपीएस हमने कैसे निकाली है, हमने यहाँ पे पिछले तीन क्वार्टर की ईपीएस को चा-, अगले चार क्वार्टर पे एक्सट्रैपोलेट किया है, यानी कि इन तीन को टोटल करके थ्री से डिवाइड किया और फोर से मल्टीप्लाई कर लिया, तो ये एक हमने फैक्टर निकाला है। ज़रूरी नहीं हर कंपनी के केस में सही हो, बहरहाल हमने एक अंदाजे के लिए निकाला है कि अगले चार क्वार्टर में इस तरह से ईपीएस अगर चलती रहे तो ठट्ठा सीमेंट की ईपीएस तकरीबन छब्बीस रुपये तक हो सकती है। इसी तरह कोहाट सीमेंट की तिरपन, लकी सीमेंट पचानवे, चिराट सीमेंट चौंतीस, पीआईओसी बीस, तो वो वहाँ पे जा सकती है।
और अब उसके हिसाब से देखें तो हमने प्राइस अर्निंग सबकी निकाली है दोबारा से। और अगेन ये जो प्राइस अर्निंग निकाली है, इसमें जब हमने पहले एनालिसिस किया था तब भी प्राइस अर्निंग के हवाले से ठट्ठा सीमेंट सबसे कम था। और हमने आपको बताया था कि अगर ये सिर्फ सीमेंट सेक्टर के जो नेक्स्ट शेयर को टच करना हो इसने तो उसका कितना पोटेंशियल है। और अभी भी यहाँ पे देखें, अच्छा फैक्टो सीमेंट का वैसे छः प्राइस अर्निंग चल रही है, इसका अभी इस क्वार्टर का रिजल्ट बहुत अच्छा आया है तो इसमें भी कैपों कैप लग रहे हैं। तो इस छः को अभी हम नहीं लेते क्योंकि ये हो सकता है यहाँ से ऊपर जाके पहले ही खुले, इसकी ईपीएस को, इसकी प्राइस अर्निंग को ऊपर ले जाए। और अभी हमें इसके डिटेल में हमने एनालिसिस नहीं किया कि इसका भी कोई, इसमें भी कोई टर्न अराउंड हो रहा है या इसमें कोई वन टाइम ऐसी एक्टिविटी हुई है। बहरहाल पिछले दो क्वार्टर में अच्छा रिजल्ट बेहतर हुआ है इसका, तो लोग देखना चाहें इसको देख लें। लेकिन बहरहाल कहने का मकसद ये है कि अभी हम अगर देखना ये चाहते हैं कि ठट्ठा सीमेंट अगर अपने नेक्स्ट जो भी प्राइस अर्निंग में नेक्स्ट शेयर आ रहा है कम अज कम, अगर वो प्राइस अर्निंग इसकी भी हो जाए तो इसके शेयर की वैल्यू कहाँ पे जानी चाहिए। अगेन ये प्राइस अर्निंग भी एस्टिमेटेड है और अजम्पशंस पे बेस्ड है। तो फैक्टो की अगर हम इग्नोर करें तो कोहाट सीमेंट की है सात अशारिया तीन आठ। कितना बड़ा गैप है ठट्ठा सीमेंट की प्राइस अर्निंग और उस शेयर की प्राइस अर्निंग में। उसकी एक वजह यह भी है कि वो ज़्यादा पुरानी कंपनी है, ज़्यादा एस्टेब्लिश्ड हैं, कई सालों से चल रही हैं और इसने अभी-अभी गेन शुरू किया है। फिर भी अब अगर हम ये देखें कि अगर ये ठट्ठा सीमेंट यहाँ पे अगर इसने सात अशारिया तीन आठ की प्राइस अर्निंग को टच किया कभी जाके तो इसकी प्राइस क्या होनी चाहिए, एक सौ पचानवे। अब ये ज़रूरी नहीं है कि ये एक सौ पचानवे पे जाए या अगले तीन महीने में जाए या छः महीने में जाए या साल में जाए, लेकिन ये सिर्फ हमने आपको बता दिया है कि क्या होनी चाहिए उस बेसिस पे और क्यों हम अभी भी ठट्ठा सीमेंट को छोड़ने के लिए हमारा कोई इरादा नहीं है। और जो हमने प्राइस अर्निंग पिछले रिव्यू में निकाली थी तो ये अगले तीन महीने तक हमें लगता है वहां तक पहुंच गई थी। वैसे अब हमें नहीं पता अगले तीन महीने में या अगले छह महीने में एक सौ पचानवे पे जाएगा कि नहीं जाएगा ये, लेकिन ये वर्किंग आपके सामने है। और देखें पायनियर सीमेंट का अगर ईपीएस देखें तो वो इसके मुकाबले में काफी कम है और वो दो सौ के पास ट्रेड कर रहा है। तो अब या तो ये बहुत अंडर वैल्यूड है या पायनियर सीमेंट ओवर वैल्यूड हो गया है। बहरहाल वो आप खुद अंदाजा लगा लें। और एक हमने यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन नई ऐड की है फ्री फ्लोट की। अब फ्री फ्लोट बेसिकली आप जो बात समझने की है ना, फ्री फ्लोट क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जैसे अब ठट्ठा सीमेंट और ये गरीबवाल सीमेंट को हम देखते हैं, ठीक है।
अब अगर ठट्ठा सीमेंट 100 सीमेंट की बोरियां बेचेगा ना और उससे 1000 का प्रॉफिट होगा उन्हें, तो पर शेयर प्रॉफिट 10 रुपये बनता है। अगर गरीबवाल सीमेंट 100 बोरियां बेचेगा और उसके ऊपर उसे 1000 का प्रॉफिट होगा तो 400 shares पे डिवाइड होके वो ढाई रह जाएगा, यानी कि बराबर की सेल्स होने पे प्रॉफिटेबिलिटी पे कितना इंपैक्ट आएगा। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है इसको समझना कि जहाँ पे फ्री फ्लोट कम हो वहाँ पे, जैसे साजियो और हब का भी यही डिफरेंस है कि अगर हब कल को BYD की उतनी ही गाड़ियां बेचनी शुरू कर दे जितनी साजियो बेच रहा है, तो उनकी प्रॉफिटेबिलिटी साजियो जितनी 50-60 रुपए नहीं होगी क्वार्टरली, वो 5-6 रुपए ही होगी। इसी तरह ठट्ठा सीमेंट अगर उतनी ही बोरियां बेचे तो इसका प्रॉफिट पर शेयर ज़्यादा होगा। बहरहाल वो एक सिर्फ ये फैक्टर नहीं इंपॉर्टेंट होता। अब हो सकता है हमने स्टडी नहीं किया इस पे फॉर the time being, हो सकता है गरीब वाल सीमेंट जो है वो 3000 बोरियां बनाता हो और ये 300 बोरियां बनाता हो एक महीने में, तो वो एक अलग कहानी है। लेकिन फिर भी फ्री फ्लोट की यहाँ पे अहमियत होती है। तो तमाम कंपनियों में देखें तो ठट्ठा सीमेंट का फ्री फ्लोट काफ़ी कम है और फैक्टो सीमेंट का फ्री फ्लोट उसका भी आधा है। इसलिए फैक्टो सीमेंट अगर कहीं पे जाके रुकता है तो फिर वहां पे आप एक दफ़ा असेस कर लें उसको कि अगर आपने उसमें कुछ देखना है कि नहीं। अभी हमें टाइम मिला तो हम उसका एनालिसिस करेंगे, इस वक्त तो हमारा अभी आज की तारीख में तो अभी नहीं हमारे पास टाइम, लेकिन देखेंगे। तो बेसिकली ये भी एनालिसिस हो गया कि क्यों हमें अभी भी ठट्ठा अच्छा लग रहा है। अब चल के इसके जो है ना पहले एनुअल रिजल्ट को देखेंगे, फिर इसके बाद इसके क्वार्टरली रिजल्ट को भी, अकाउंट्स को देख लेंगे। अब ये एनुअल रिपोर्ट में हम देखते हैं कि इसमें कोई इंपॉर्टेंट बात जो हमें नजर आएगी वो हम आपको बताएंगे। अब डायरेक्टर्स रिपोर्ट में देखें, अगर इनकी प्रोडक्शन देखें तो देखें क्लिंकर पिछले साल से कम है लेकिन सीमेंट ज़्यादा हुआ है, तो ये एक अच्छी बात है। सीमेंट के डिस्पैचेस भी ज़्यादा हुए हैं, तो यहाँ से एक तो इनकी सेल्स में इजाफा हो रहा है, तो this is a positive sign. और अगर इंडस्ट्री के रिव्यू की बात करें तो इन्होंने मेंशन किया है लोकल सेल्स थोड़ी सी कम हुई हैं लेकिन एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ है। बहरहाल हमें लगता है कि ठट्ठा सीमेंट की अभी एक्सपोर्ट्स नहीं है शायद, लेकिन इंडस्ट्री में इजाफा हुआ है। और अगर आगे आने वाले 2-3 सालों में अगर सीमेंट की डिमांड बेहतर होती है तो तमाम सीमेंट कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेंगी फर्दर। क्योंकि असल में देखें अगर इनकी प्रोडक्शन कम भी हुई है, सेल्स कम भी हुई हैं, लेकिन क्योंकि सीमेंट की कॉस्ट बढ़ गई है ना, इसलिए प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाती है। कुछ इनकी सेल्स बढ़ी, कुछ इनकी रिटेंशन प्राइस की वजह से फ़ायदा हुआ। अब यार वैसे ना रिटेंशन प्राइस की वजह से फ़ायदा हमें थोड़ा सा इसमें क्लैरिटी नहीं है। देखें एक तो हमारी अंडरस्टैंडिंग ये हो रही थी कि जो उनके पास स्टॉक पुराना पड़ा है पुरानी प्राइसेस पे, उसको जब नए प्राइसेस पे बेच रहे हैं तो वो एक डिफरेंस इनका ज़्यादा आ गया।
लेकिन अब वो तो एक साल आ, आना चाहिए, अब वो बार बार तो या एक दो क्वार्टर्स में आना चाहिए। जब वो स्टॉक ख़त्म होगा नया स्टॉक बनेगा, फिर नया स्टॉक एक्सपेंसिव बनेगा। तो एग्जैक्टली हमें थोड़ा सा यहाँ पे क्लैरिटी की कमी है कि रिटेंशन प्राइस का जो की वजह से जो फ़ायदा है ये क्या शॉर्ट टर्म फ़ायदा है या लॉन्ग टर्म में चलेगा। तो अगर किसी को पता है इसके बारे में हमें कमेंट में हमें भी बताइएगा। लेकिन एक ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे लिखी हुई है कि कॉस्ट टू सेल्स रेशो इनकी इम्प्रूव हुई है, यानी कि सेल्स के ऊपर कॉस्ट कितनी आ रही है। यानी पहले अगर 100 की सेल है तो उसमें बानवे की कॉस्ट होती थी और सात का ग्रॉस प्रॉफिट, सात आठ का ग्रॉस प्रॉफिट, लेकिन अब वो कॉस्ट रिड्यूस होकर इकहत्तर हो गई है और ग्रॉस प्रॉफिट परसेंटेज बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और ये एट्रीब्यूट कर रहे हैं बेसिकली कि इनका जो स्ट्रेटेजिक शिफ्ट हुआ है, डोमेस्टिक कोल पे आए हैं, वो ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। और साथ ही इन्होंने सोलर प्रोजेक्ट कोई लगाया है, उसकी वजह से भी इनकी कॉस्ट में काफ़ी कमी आई है। और सोलर प्रोजेक्ट की खासतौर पे जो कॉस्ट की कमी आई है ये तो फिर आगे भी ट्रांसलेट होनी चाहिए। तो this is a positive sign कि आगे भी इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बेहतर रह सकती है, क्योंकि लिखा है ना these measures have contributed to lowering operational cost and improve profitability. यानी कि देखें दो ही तरीके होते हैं, या आप रेवेन्यू को बढ़ाते जाएं तो आपका प्रॉफिट बढ़ता जाएगा, या अगर रेवेन्यू ज़्यादा नहीं बढ़ रहा तो आप अपनी कॉस्ट को कम कर दें तो फिर भी आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा। फिर ये है कि एक वर्किंग कैपिटल साइकिल इन्होंने जो है उसको भी मैनेज किया है। तो पहले क्या होता था कि इनकी इन्वेंट्री ज़्यादा होती थी, अब ज़्यादा इन्वेंट्री रखने की वजह से इन्वेंट्री को संभालने की भी कॉस्ट एक आती है। इन्वेंट्री जो उन्होंने जो कोल की है वो ज़ाहिर बात है, वो अगर इनको सौ की ज़रूरत है और इन्होंने हज़ार कोल अपने पास बुलवा लिया है तो हज़ार के लिए इनको लोन भी लेना पड़ता होगा, जिसकी इंटरेस्ट कॉस्ट भी होती होगी। तो इन्होंने अपने ऑपरेशंस को इफेक्टिवली मैनेज किया है कि जितनी ज़रूरत है उतना ही ये कोल इंपोर्ट करते हैं, और फिर ताकि जल्दी जल्दी वो इन्वेंट्री जो है ना वो रॉ मटेरियल फिनिश गुड में कन्वर्ट हो जाए और फिर अपनी नई इन्वेंट्री को ले जाएं। तो उससे भी बहुत ये एक कंपनी की वो एबिलिटी को जाहिर करता है कि इन्होंने अपने कैश को अच्छा मैनेज किया है, और इन छोटी-छोटी चीज़ों से कई मरतबा प्रॉफिटेबिलिटी बहुत इन्हेंस हो जाती है। और फिर लिखा है the surplus funds generated from this increased liquidity have been invested, यानी कि फिर वो इसके ऊपर ये थोड़ा सा फिर इंटरेस्ट भी कमा रहे हैं, ये आपको पता होना चाहिए। लेकिन सारी कंपनियां कमाती हैं तो इसलिए फिर भी आपको पता होना चाहिए, और इसकी वजह से पॉजिटिव इम्पैक्ट आगे भी कंटिन्यू रहेगा। फिर यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं कि इन्होंने कुछ रिन्यूएबल एनर्जी के इनिशिएटिव्स भी प्लान किए हुए हैं। एक तो सोलर पावर ऑलरेडी लगा चुके हैं और विंड पावर पे भी काम कर रहे हैं। इन्वायरमेंट का भी इससे फ़ायदा होगा, लेकिन इससे इनकी कॉस्ट में भी कमी आएगी। ये देखें ना, सोलर पावर लगा चुके हैं, फिर एक नया सोलर पावर प्रोजेक्ट भी स्टार्ट कर लिया है, और ये first quarter of financial year 24-25 में कंप्लीट हो जाएगा लिखा हुआ है इधर, यानी कि अब तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। फर्स्ट क्वार्टर के अकाउंट्स में देख लेते हैं। और विंड पावर के ऊपर भी काम हो रहा है जो इस साल यानी कि अगले साल जून तक कंप्लीट होना चाहिए। तो दीज इनिशिएटिव्स जो हैं सिर्फ सस्टेनेबिलिटी ऑब्जेक्टिव्स नहीं मीट होंगे बल्कि प्रॉफिटेबिलिटी भी इन्हेंस होगी।
और फिर आगे कह रहे हैं कि हम यहाँ पे रुकेंगे नहीं, हम ऐसे इनिशिएटिव्स और जारी रखेंगे। और फिर लिखा है जी, by integrating advanced renewable technologies into its infrastructure the company aims to solidify its position as a leader in sustainable practices and contribute significantly to the transition towards a greener energy future. तो ये कंपनी की डेडिकेशन है to innovation, long term environmental stewardship and commitment to achieve its sustainability goals. तो कितनी कंपनियां ऐसी होंगी जो आपको इस तरह की कमिटमेंट करती हुई नज़र आ रही हैं, खसूसन जो ज़्यादा पुरानी कंपनियां नहीं हैं या जिनकी प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा पहले नहीं थी। तो हमें तो लग रहा है कि इनकी मैनेजमेंट ने एक बहुत बड़ा कोई टर्न अराउंड किया है और ये नई नई टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करके अपनी ओवरऑल ऑपरेशनल एफिशिएंसीज को इन्हेंस करना चाहते हैं। तो ये तो सब कुछ हमें इस कंपनी के बारे में पॉजिटिविटी की निशानदेही कर रहा है कि आगे ये पॉजिटिविटी कंटिन्यू रहनी चाहिए। बट ये वक्त ही बताएगा, लेकिन हमें तो अभी इसको देख के बड़ी पॉजिटिव सी फीलिंग आ रही है। चलें जी, अब हम जाके ना डायरेक्टर्स रिपोर्ट अब क्यू वन वाली पढ़ते हैं, वहां से पता लगेगा कि इसमें इन्होंने कोई नई अपडेट्स आई हैं या क्या हिसाब किताब है। अच्छा जी, जो इस क्वार्टर की प्रोडक्शन है वो क्लिंकर की नब्बे हज़ार है और सीमेंट की एक लाख पंद्रह हज़ार है। और अगर जाके देखें तो इधर थी नब्बे हज़ार, यानी कि क्लिंकर थोड़ा सा कम हुआ है और सीमेंट अच्छा वैसे थोड़ा कम हुआ है इस क्वार्टर में। एक पंद्रह को चार से मल्टीप्लाई करें ना तो चार साठ बनता है, तो पिछले साल के मुकाबले में थोड़ी, सिर्फ इस क्वार्टर को देखें तो थोड़ी कमी हुई है, लेकिन फिर भी आपको पता है ईपीएस मेंटेन की है तो that is okay. अच्छा जी, आगे क्या है, यही लिखा है कि ओवरऑल डिस्पैचेस कम हुए हैं लेकिन एक्सपोर्ट्स में इजाफा हो रहा है। और यहाँ पे भी रिटेंशन प्राइस की बात कर रहे हैं, तो अगेन अगर कोई हमें बताए कि रिटेंशन प्राइस का बेनिफिट इनको कब तक मिलता रहेगा, अगर किसी को पता है तो। यार ये बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ है। देखिए ना, अभी एनुअल पे उन्होंने बताया था कि इनकी जो कॉस्ट है वो पता नहीं कहाँ लिखा था, 71% हो गई है। पिछले सालों में सेल्स का 90, 91% थी, 92% थी, फिर वो 71, 72% हो गई और इस क्वार्टर में 57% आई है। यानी कि यही वो प्राइमरीली वजह है कि सेल्स कम होने से भी, जो प्रोडक्शन और सेल्स कम होने की वजह से भी, उसके बावजूद भी ईपीएस को मेंटेन किया है। तो ये बहुत अच्छा साइन है। और प्राइम फोर्स क्या है? Cheap, utilizing cheap domestic coal and installing solar project. तो अगेन एक और सोलर प्रोजेक्ट ले आएंगे और उसके बाद विंड प्रोजेक्ट भी अगर आ जाता है तो ये अच्छा ही इनके लिए रहेगा, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है। और वो जो इन्होंने कहा था क्यू वन में कंप्लीट होगा, वो लिखा हुआ है सेट फॉर कंप्लीशन सून, तो प्रॉबेबली उसकी वजह से थोड़ा सा और बेटर इम्पैक्ट आ सकता है अगले क्वार्टर्स में।
और विंड का अभी भी यही कह रहे हैं कि लास्ट क्वार्टर में हो जाएगा फाइनेंशियल ईयर के। फ्यूचर आउटलुक में इन्होंने जनरली मुल्क के हवाले से बात की है। तो यानी कि जो एनुअल का रिजल्ट था उसकी कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं हैं, लेकिन ओवरऑल आउटलुक इनको अभी भी पॉजिटिव लग रहा है। अब ये वो वाली बात है, हम यहाँ से आपको ये दिखा भी देते हैं, ये इनका क्वार्टर का रिजल्ट है और यहाँ पे हम इसको पहले एनुअल रिजल्ट पे ले जाएं। देखें अब यहाँ पे ना इनकी कॉस्ट आ रही है 5357 डिवाइडेड बाय सेल्स हैं 7521 और ये है 71%। तो यानी कि कॉस्ट आपकी सेल्स का 71% बन रहा है। और यहाँ पे देखें कि यहाँ पे कॉस्ट है जी 984 डिवाइडेड बाय सेल्स हैं 1721, तो ये कॉस्ट सेल्स का 57% बन रहा है। अब यहीं से अगर हम सोचें, सिर्फ सोचें ना ये कि अगर ये कॉस्ट जो है 1721 इसका अगर 71% होती कॉस्ट तो इसकी, इसका ग्रॉस प्रॉफिट होता, अच्छा 1221, 1771 माइनस 1221, ग्रॉस प्रॉफिट होता 550 जो कि अब 736 नजर आ रहा है। ठीक है, अब जरा इसकी ना वर्किंग कैलकुलेट करते हैं। अब 550 में से अगर हम आगे कॉस्ट निकालें, अप्रोक्सीमेट करते जाते हैं ना, 550 में से 50 निकाल दें तो 500 बन गए, उसमें 70 निकालें तो 430 बन गए, लेकिन अदर इनकम काफ़ी आ रही है इनकी तो 430 बन गए तो वो तकरीबन 780 हो गए, और 780 में से फाइनेंस कॉस्ट निकालें तो तकरीबन 760, और 760 के ऊपर अगर टैक्सेशन तकरीबन 30% है, 760 into point three two twenty eight, seven, seven sixty minus two twenty eight तकरीबन 532, और 532, तो यानी कि अगर ये कॉस्ट में इतनी कमी नहीं आती तो फिर भी इनकी ईपीएस कोई साढ़े पाँच छः तक तो होती। तो उस हिसाब से ओवरऑल बहुत अच्छा रिजल्ट है, और क्योंकि ये अपनी कॉस्ट में कमी ला रहे हैं और अगर कॉस्ट की कमी ऐसे ही कंटिन्यू रहती है तो जब कल को सीमेंट की डिमांड में इंक्रीज आएगी, इनकी सेल्स ज़्यादा होंगी, तो इनको ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा भी हो सकता है। तो हमें तो भाई अगेन ये चीज़ भी इसकी बड़ी पॉजिटिव लग रही है। हम ना क्विकली 2-3 कंपनीज का वैसे ना वैसे ही देख लेते हैं कि उनकी अपनी जो कॉस्ट है वो सेल्स का कितने परसेंट है। कोहाट सीमेंट देख लेते हैं।
पायनियर सीमेंट देख लेते हैं, उसके बाद चिराट सीमेंट देख लेते हैं और हम लकी भी देख लेते हैं। बाकी आप देखना चाहें तो आप खुद देख लें। तो अब कोहाट का अगर देखें 5770 डिवाइडेड बाय 10083, तो इनकी ओहो 5770 डिवाइडेड बाय 10083, इनकी भी 57% है, तो इनकी भी बहुत अच्छी है। और अब Thatta Cement अपनी इस अच्छी जो है कॉस्ट रेशो के, कॉस्ट टू सेल्स रेशो पे आया है, तो उसकी प्रॉफिटेबिलिटी में इजाफा हुआ है। अच्छा, इसका क्या है जी, कॉस्ट है जी 5489 डिवाइडेड बाय 7890, तो इसकी 69% है, 69% है पायनियर सीमेंट की इस वक्त इस क्वार्टर में। जो चिराट सीमेंट है 5792 डिवाइडेड बाय 9659, इनकी 60% है, इनकी भी अच्छी है। और लकी सीमेंट की कितनी है जी, तो लकी सीमेंट कर लें जी 80 डिवाइडेड बाय 111, लकी सीमेंट की 72 है, इसकी अभी ज़्यादा है। तो यानी कि इन चार पांच कंपनीज में बेस्ट कोहाट सीमेंट है और ठट्ठा उसके मुकाबले पे आ गया है इस क्वार्टर में। आने वाले क्वार्टर्स में पता लगेगा कि अपना मेंटेन रख पाते हैं कि नहीं, लेकिन अगर अपना मेंटेन रख पाए तो ये साफ जाहिर है कि ये इसकी प्रॉफिटेबिलिटी के लिए लॉन्ग टर्म में काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है। तो ये था जी डिटेल्ड थोड़ा सा एनालिसिस, बल्कि एक चीज़ रह गई उसको भी देख लेते हैं। इसकी हमने कुछ वर्किंग भी बनाई थी। हाँ, अब ये हमने यहाँ पे कुछ वर्किंग बनाई थी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे इसकी परफॉर्मेंस कैसी जा रही है। अगर सेल्स को यहाँ पे देखें तो पिछली मर्तबा हमने फोरकास्ट की थी कि फ-, ये देखें, ये, ये इस कॉलम में जो आ रहा है ना जी में, कि हमने एनुअल की फोरकास्ट की थी, तब एनुअल के रिजल्ट नहीं आए थे कि एनुअल पे सेल्स कितनी हो सकती हैं, तो सेल्स एक्चुअल में उससे ज़्यादा आई, वो कॉलम जे में है। जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो भी उस एस्टीमेट से थोड़ा ज़्यादा आया, नेट प्रॉफिट एस्टीमेट से काफ़ी ज़्यादा आया, और एस्टीमेट हमने 12 का लगाया हुआ था तो वो 16 का आया। और अगर अभी का देखें तो सेल्स, अगेन सेल्स का हम एनालिसिस कंपैरिजन कर चुके हैं तो वो अभी ठीक चल रहा है। और अगर एसेट्स को देखें तो लॉन्ग टर्म एसेट्स इनके वहीं पे हैं, सस्टेन किए हुए हैं, तो ये एक अच्छी बात है। स्टॉक इन ट्रेड इन्होंने कम कर लिया है। ये देखें 23 में कितनी ज़्यादा 934 मिलियन की इन्वेंट्री होती थी इनके पास, तो वो इनको कम कर लिया है, तो यहाँ से ये अपने लोन्स और इंटरेस्ट कॉस्ट भी बचा रहे हैं। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट प्लस कैश जो है पिछले साल ये एक बिलियन से भी कम था, अब चार इशारिया छः बिलियन हो गया है। और अगेन ये ज़्यादा लोगों में डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि उस पैसे से कुछ ग्रोथ प्लान कर रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म में इस कंपनी के लिए बहुत अच्छा हो सकता है वो। करंट एसेट्स इसके काफ़ी देखें ना दुगने से ज़्यादा हो गए हैं। करंट लाइबिलिटीज़ उनमें भी इजाफा हुआ है लेकिन फिर भी इतना ज़्यादा नहीं हुआ। इसमें पेबल्स ज़्यादा हैं, ये देखें लोन्स बहुत ही कम हैं, लोन्स पिछले साल के मुकाबले के ही हैं तो इसके लोन्स को ज़्यादा नहीं हैं। और नॉन करंट लाइबिलिटीज़ ये तो कोई एम्प्लॉयज़ के बेनिफिट्स हैं शायद, ये चल रहे हैं, वो भी कोई बहुत थोड़े से हैं। और एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स इसके डबल हो गए हैं पिछले साल के मुकाबले में। इक्विटी में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है, पिछले साल तेईस में इसकी इक्विटी वैल्यू थी पर शेयर तीस रुपये और एक सवा साल में उसके ऊपर अठारह रुपये का इजाफा हो गया है। और ये प्रॉफिट कमाते जाएंगे और डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो इक्विटी बढ़ती जाएगी। तो अगेन ये भी फैक्टर सारे इसके लिए positive for the time being लग रहे हैं। तो अगले क्वार्टर के रिजल्ट तक खुदा ना खास्ता इसमें कोई बुरी खबर ना आए तो इस पे फुल कॉन्फिडेंस है फॉर पॉजिटिव परफॉर्मेंस। बाकी अगले क्वार्टर पे इसकी देख लेंगे कि परफॉर्मेंस इसी क्वार्टर जैसी रहती है या इससे बेहतर होती है या इससे बुरी होती है। लेकिन ये ओवरऑल तफसीली एनालिसिस था Thatta Cement का और यहाँ से पता लगता है कि क्यों इसमें मुस्तकबिल में पॉजिटिविटी नज़र आ रही है। अब ये कोई पता नहीं होता, ये भी हो सकता है कि अगले क्वार्टर के रिजल्ट आने तक ये डेढ़ सौ पे चला जाए, ये दो सौ पे चला जाए या ये एक सौ से एक सौ बीस के दरमियान ही घूमता रहे, तो वो कोई शख्स प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। लेकिन हमारी हमेशा से स्ट्रेटजी यही रही है कि हम अच्छे shares में आइडेंटिफाई करके उनमें घुस जाते हैं और अब हम अपनी इन्वेस्टमेंट को dividendyield के मुकाबले में ज़्यादा अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी वाले shares में भी इन्हेंस कर रहे हैं। तो हम तो इसमें बैठे हैं अगले क्वार्टर तक और इसमें, लेकिन इसमें हमने स्ट्रेटजी अपनी आज भी वही रखी हुई है कि थोड़ा सा ऊपर जाने पे बेचना और थोड़ा नीचे आने पे ख़रीदना, और वो हमारी आज भी इसमें कामयाब है। और अगेन हम इसको तैंतीस रुपये से लेके चले हैं, शुरू तो पंद्रह सोलह से किया था, लेकिन जो प्रॉपर ठोस एनालिसिस था वो थर्टी थ्री से थर्टी फाइव की रेंज में वहाँ पे था और वहाँ से लेके चले हुए हैं। तो हम इसमें अभी भी बैठे हैं। हम तो किसी को नहीं कह रहे कि आज कोई इसमें एंट्री ले ले जिसने आज तक एंट्री नहीं ली, लेकिन अगर कोई लेना चाहता है तो उसका अपना फैसला है। और यही रीज़न और यही वो वजह होती है कि टाइमली shares को आइडेंटिफाई करके उसमें एंट्री लेना क्यों बेनिफिशियल होता है और क्यों उससे फिर आप फ़ायदा जनरेट करते हैं। तो ये हो गया जी तफसीली एनालिसिस Thatta Cement का। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।
ये सारा डेटा हमने psx की साइट से लिया, आप खुद वैलिडेट करें फिर अपना फैसला करें। याद दहानी करवा दें कि बाय सेल कॉल नहीं थी, वजह पहले बता चुके। तजज़िया पसंद आया तो शेयर लाइक सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें। खुश रहें और अपने अमल पे तवज्जो दें। अल्लाह के हवाले।